सबसे पहले याद करो बच्चो अपनी प्लस वन का फिर्स डे जब हम प्लस वन में फिर्स डे मेरे पास आप लोग आए थे प्लस वन अकाउंट्स जब ने फिर्स डे अकाउंट्स स्टार्ट किया था तो वेरी फिर्स डे मैंने आपसे कहा था याद करो प्यारे बच्चो कि जो अकाउंट्स है that is concerned with the business ठीक है बिटा और बिजनस के हम कोई भी काम करें for making profit जिसमें मारा पैसा multiply हो जाए हमें profit हो जाए that is called business उसे हम बिजनस का नाम देते हैं फिर आपको मैंने कहा था बिटे इसमें एक example भी दिया था आप लोगो मान लेते हैं कि एक Mr. A है और एक Mr. B है फिर मैंने आपसे कहा था कि A जो है वो एक seller है और B क्या है buyer ऐसा मैंने अपनी first class में आपको बताया था guys अगर A seller है बेटे तो obviously वो कुछ good sold करेगा वो कुछ समान बेचेगा good sold करेगा तो बताओ बेटे B बदले में उसे क्या देगा आपने कासर money देगा पैसे देगा cash देगा okay बेटे यहां तक हम समान purchase किया A ने उसे क्या दिया goods okay A is a seller और B A को क्या देगा money यानि की cash तो इन डोनों के बीच में क्या हो गया तो मैंने पूछा बताओ बच्चों क्या हो गया तो मुझे कोई बच्चा क्या से दोस्ती हो गई लो भाई A कहता जान पहचान हो गई जान पहचान हो गई अच इन दोनों के बीच में एक transaction हो गई एक lien देन हो गया and not only transaction इसे बोलते हैं business transaction ऐसा क्यों because A एक seller है जब वो B को good sold करेगा तो obviously उसे पैसे profit charge करेगा वह अगर 10 रुपे का समान है तो A B को 10 में तो बेचेगा नी 9 में तो बेचेगा नी A B को वो profit पे sold करेगा इसका मतलब इसमें profit involved हो गया जिस business transaction में या जिस transaction में जिस transaction में profit involved हो जाए that transaction become business transaction तो अगर एक transaction business transaction कब बनती है बच्चो जब उसमें profit motive involved हो जाए ठीक है पेटे एक transaction business transaction कब बनती है which involve profit motive कई इस पैसे का होना यह डिपेंड नहीं करता कि वो business transaction है या नहीं है पैसे से यह नहीं बिटा अगर आपके पेरेंट ने आपको pocket बनी दी तो वो business transaction नहीं है आपके पापा ने आपकी help की पैसे से तो वो business transaction नहीं है बिटा हाँ अगर हम profit motive से help कर रहें किसी की वो business बन जाता है सो यहां तक हमें क्लियर हो गया पिस्टी क्लास हैं पढ़ चुके हैं बिजनस ट्रांजेक्शन क्या होती है फिर आपको समझाया था कि क्योंकि human bank जो memory है वो limited है बच्छो एक आदमी की human की जो memory है वो तो limited है तो हम इन सभी business transaction को क्या करते हैं बताओ record करते हैं और recording को नाम दिया गया बेटा bookkeeping कौस्तव क्या नाम दिया गया बेटा bookkeeping business transaction को बच्छो books में record करना that is called bookkeeping अब guys समझना bookkeeping समझा आ गया अब record करने का कोई एक ही method हो यह तो जरूरी नहीं है मेटा record करने का एक ही तरीका हो यह तो जरूरी नहीं है guys मुझे डैली जाना है मैं by car भी जा सकता हूं मैं by air भी जा सकता हूं तो अगर मुझे डैली जाना है तो में पर different modes थे उसी तरह से बचो transactions को record करने के लिए हमारे पस कई रास्ते हैं सर बताईए प्लीज बताईए एक तो है जो आप अलड़ी पढ़ चुके हो पहले जर्नल यह जर्नल चैप्टर यह भी तो यह है अगर भाई जर्नल चैप्टर तो पहले ही पढ़ चुके है तो पर गया बेटए आज हम जर्नल तो नहीं पर अगरेंगे आज को different पढ़ेंगे yes बेटे different पढ़ेंगे is called subdivision of journal आज हम क्या पढ़ने वाले हैं subdivision of journal journal नहीं करेंगे वो हम कर चुके हैं already अब हम करेंगे subdivision of journal और इसमें जो आज का topic है वो हम discuss करेंगे इस subdivision of journal में आज हम क्या पढ़ने वाले हैं बच्चो इन ब्रैकिट, सबसीडेरी बुक and other subsidiary books. आज हम ये पढ़ेंगे. आज हम ये पढ़ेंगे cash book या other subsidiary book. आज हम ये पढ़ने वाले हैं. मैं बता हूंगा आपको. अभी तक मैंने आपको क्या बताया है बच्चो या जराफटाफट देख लो. सबसे पहले मैंने आपको समझाया कि business transactions क्या होती है जो business में हो बेटे जिसमें profit motive involved हो business से जो भी हम sale purchase जो भी business का dealing कर रहे हम लोग buy कर रहे हैं, sell कर रहे हैं, expenses pay कर रहे हैं, income receive कर रहे हैं ये सब business transactions के example हैं फिर बात की गई कि human memory जो है वो limited है तो business transactions को books में record करते हैं record क्यों करते हैं, because we take time के बाद आपको profit भी निकालना है आपको business की financial position चेक करनी है अपने business के future planning करनी है, budgeting करनी है तो इन सब के लिए आपको accounting, अपने business को analysis करना पड़ेगा accounting को analysis करना पड़ेगा तो आप transaction को books में record करते हैं और proper books of accounts बनाते हो, because books of accounts है ना बेटा, वो किसी भी business का एक face है उस को देखकर ही, उस accounting को देखकर ही लोग हमारे business पैसे invest करेंगे उसी accounting को देखके बेटे government हम पर tax लगाएगी उसी के basis पर हम लोग बाकी के future plannings करेंगे तो accounting तो compulsory है हर business के लिए, जरूरी भी है मैंने क्यों जरूरी बता दिया आपको, तो आज हम बात कर रहे है business transaction को record करने की अब गर आपको एक objective question आता है कि transactions को record करने के कौन कौन से आपके पास way है तो आप बताएंगे, we have two way, the one buy through journal and number two buy through sub division of journal ठीक है बेटे, बिल्कुल ठीक है, अब बेटे आगे बढ़ते हैं क्योंकि आज हमें sub division of journal करना है बच्चों, हमने journal chapter कर लिया है, हलांकि journal chapter बाद में सामने heading, transaction, और जहां भी बेटे मैं वर्ड लिखता हूँ ना, transaction, तो इसका मतलब है business transaction, आप समझ जाना को कि simple transactions को हम accounting में discuss नहीं करते हैं, accounting में हम सिर्फ और सिर्फ business transactions को ही discuss करते हैं, ठीक है बेटा, तो आज की class से पहले मैंने question किया, मुझे बताईए बच्चों कि हमारे पास जो transactions होती है, उनके कितने types होते हैं, तो यानि कि हमारे पास कितने types की transactions होती है, तो number one क्या है, चलो मैं आपकी help करता हूँ, first है आपके पास cash transactions, आप note कर रहे हो ना बेटे सबी सार साथ, हाँ बिल credit transactions, लो भाई, सर की प्यारी बच्ची, लाडली बच्ची, उजस्मी मुझे पूछ रही है, सर ये बताईए, इनमें क्या फ़रक है, cash transaction और credit transaction या non cash transaction में क्या फ़रक है, देखो बेटा, सबसे पहले समझना, यहाँ पे cash का मतलब, cash का मतलब cash है, plus bank है, bank का मतलब बेटे, आपको पता है guys, जो भी आज कर हम swapping करते हैं, purchasing करते हैं, तो सर्फ cash में नहीं करते हैं, हम कई बार paytm से, google page से, किसी और e-wallet के थूर भी payment कर देते हैं, और इसी जरह से हम payment receive भी कर लेते हैं, तो ultimately जितने भी ये e-wallets होते हैं, इन सब में banking का role बढ़ जा बेटे, यानि cash का मतलब मेरा यहां पे cash और bank दोनों से है, cash में आपको पैसे मिले, आपको through bank मिले, और bank के through तो बेटे आपको कई तरीके से मिल सकते हैं, through, google pay के through मिल सकते हैं, या और बहुत से e-wallets mode हैं, मैं उनके सब के नाम यहां पे नहीं ले पाऊंगा, तो वो सभी banking क का ही पार्ट हैं, तो cash transaction का मतलब यहां पे cash और bank दोनों है, clear point, अब यह non cash क्या होती है, credit क्या होती है, उधार वाली, देखो आपके सामने example है, purchase goods for cash, यह cash transaction है, purchase goods on credit, यह credit transaction है, sold goods for cash, cash transaction है, पर यह sold goods on credit, यह credit transaction है, received commission by check, cash transaction, received interest by check, cash transaction, check से में मिलरी बट cash transaction में इसे involved करते हैं, discount allowed, depreciation, loss on sale of asset, इन सब में cash involved नहीं होता, are called credit या non cash transaction, clear point, तो guys, अब यह बता दिया है, मैंने कि business transaction दो तरह की होती है, एक cash और एक non cash, तो guys, जो cash transaction होती है, इनको record करने के लिए हम बनाएंगे cash book, क्या बनाएंगे इनको record करने के लिए cash book, इसको हम लोग subsidiary book भी कहते हैं, subsidiary book भी कहते हैं, subsidiary book, और दूसरा आता है हमारे पास, other subsidiary book, तो यहाँ पे आप ऐसा पढ़ लें, यहाँ पे इस तरह से, मैंने आपको लिखवा तो दिया है, क्योंकि जो cash book है, वो भी subsidiary book कही पार्ट है, subsidiary book को ही हम लोग cash book बोल देते हैं, एक होती है other subsidiary books, उसमें बाकी सारी books, एक्सा जितनी books बचती हैं, वो सब आती हैं, वो मैं आगे जाके बताऊंगा, purchase book, sale book, purchase return book, sale return book, bills receivable book, bills faible book, general proper, वो सब हमारे other subsidiary books में आती हैं, बट अब यहाँ पे, थोड़ा सको short कर लेते हैं, तो एक है cash book और एक है subsidiary books, ऐसा बेटे आप लिख लेंगे अपने पास, आपको मोटे ताबे मैं समझा दू, हलांकि यह दोनों ही subsidiary books होती हैं, accounting में आप confusion ना हो आप लोगों को, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि cash transactions record कहा होती है, cash book में, और credit transactions कहा record होती हैं बेटे जरा बताओ, subscribe books में, तो अब आगे बढ़ते हैं, आज हमें क्या करना है, आज हम बच्चों यह cover करेंगे, आज हम करने वाले हैं, cash book, लो प्यारे बच्चों, लिखो for the offer, इसके बारे में note करेंगे, note down करेंगे, लिखो heading MSB, यह MSB क्या होता है, MSB की full firm होती है, मोटी सी बात, कि cash book के बारे में मोटी मोटी बाते हैं, क्या है cost बेटे, आज आपको बता देते हैं, तो लिखो प्यारे बच्चों, सबसे पहले तो आपको meaning clear होना चाहिए, meaning बेटे clear होना चाहिए, तो लिखेंगे, cash book, these are those books these are those books in which we record all cash transactions, यहाँ पर cash का मतलब cash and cash equivalent, cash equivalent, जो cash के बराबर है, वो भी include कर लेते हैं, these are those books in which we record all cash transactions, full stop, यह होती है cash book, दूसरा point, लो भई, दूसरा point, पहले point में आपको सरने क्या समझा दिया, meaning, cash book क्या होती है, these are those books in which we record all cash transactions, चाहिए, वो cash के थ्रू हो, चाहिए, वो check के थ्रू हो, चाहिए, वो bank के थ्रू हो, वो सब cash transaction में आती हैं, बेटे, नगत, cash मतलब हो, यहाँ पर नगत लेन दें, number two, भाई, कौन सा two, number two, it is a, it is a real account, यह real account किसी की याद दिलाता है, बेटे, लो भई, वाली मेम की याद दिलाता है, नहीं बेटे, real account यहाँ पर याद दिलाता है, journal chapter, journal chapter में आपने टीन golden rule किये थे, भाई, first क्या था, personal account, दूसरा था, real account, तीसरा है, nominal account, हम cash book में क्या लिखा मैंने, it is a real account, तो guys, अब यह बनता है, बताना कि real account क्या था, तो मैं बता दूँ आपको इसका rule था, debit what comes in and credit what goes out, कि जो आ रहे है, comes in, उसे debit कर दो, और जो जा रहे है, उसे credit कर दो, अब आ क्या रहे है, यहां बात कर रहे है, cash की और check की, अगर हमारे पास cash या bank आ रहे है, तो debit कर देंगे, मतलब debit side लिख देंगे, अगर cash या check जा रहे है, तो credit side लिख देंगे, how, वो आगे जा के बताऊंगा पेटे मैं, यहां तक यह तो समझ दो, यहां तक दो बाते बताई हैं, number 1, cash book में सिरफ और सिरफ cash transactions record होती है, yes or no, yes, cash book में सिरफ cash transactions record होती है, number 2, by nature, it is a real account, real account, क्या होता है यह account, debit what comes in, credit what goes out, कि अगर debit what comes in, कि अगर cash आ रहा है, debit side, cash जा रहा है, credit side, और cash का मतलब यहां पे क्या है, cash and cash equivalent, cash या bank, दोनों को हम cash में include कर लेते हैं, आगे बढ़ें, हाँ से बिल्कुल बढ़ जाईए, number 3 आता है, भाई कौन सा 3, number 3, number 3 है, it does not include, does not include non-cash transactions, इसमें non-cash transactions record नहीं होती, non-cash transaction की example मैंने अभी दिया, आपको discount allowed है, loss on sale of asset है, depreciation है, या credit purchase है, जिन transaction कैश या bank नहीं होता, are called non-cash transactions, वो include नहीं होंगी, बिल्कुल ठीक है सर, अब बेटे, बहुत सारी बाते बता दिये, इतनी बाते इंपोर्टन थी इसमें, अब number four पे आजाओ, types of cash book, भई cash book के type कर लेते हैं, लो भई note कर लो, cash book के type हमने लिख लिए, इसीता दिदी मुझे कहती है सर, ये तो मैं बताऊंगी, बताओ बेटे, बताओ, आपको क्या लगता है कितने type की cash book होंगी, तो number one लिखो बेटे, भई इसीता दिदी बता रही हैं, मुझे number one होता है, लिखो, single column cash book, number one बेटे क्या है, single column cash book, single column cash book, जिसमें एक ही column हो, single column cash book, अच्छा सर, number two लिखो, number two, double column cash book, ये number two है, double column cash book, गाई सबसे पहले क्या था, single column cash book, number two, double column cash book, क्या लगता है कॉस्तोफ, थर्ड क्या होना चाहिए, बिल्कुल, बोलो बेटे, triple column cash book, बई number one था, single column cash book, number two, double column cash book, number three, triple column cash book, और number four होना चाहिए, बेटे, four column cash book, नहीं प्यारे बच्छो, नहीं, cash book में तो तीन ही column maximum बनते हैं, तीन ही column maximum बनते हैं, तो सर्थ फोर्थ नंबर पे क्या आएगा, तो गाईस, फोर्थ नंबर पे है, लिखो, पैटी cash book, पी-ई-डेवल-टी-वाई, पैटी cash book, गाईस, पैटी का मत होता है, चोटे मोटे expenses, वो इसमें record होते हैं, यह अलग cash book बनती है, इस कॉल्ड पैटी cash book, और गाईस, एक बात और बड़ी important, triple column cash book आपके syllabus में नहीं है, इसे भी हटा दो, तो finally आपको single column cash book, double column cash book, और petty cash book, यह करनी है, बट मैं बता दूँ, क्योंकि अब आपके objective question paper, objective आएंगे, objective form में आएंगे, तो आपको cash book बनाने के लिए नहीं देंगे वो आपको, कुछ भी बीच में से पूछ सकते हैं, कि यह item किस तरफ आएगी, कैसे record करेंगे, debit record करेंगे, credit record करेंगे, कितना record करेंगे, किस column में record करेंगे, इस तरह की बातें करेंगे, लेकिन उसके लिए आपको, थोड़ी बहुत तो cash book की practice करनी ही पड़ेगी, तभी उसकी placement आप जान पाओगे, कौन सी item कहां पे आती है, चलो जी start करते हैं, तो अब आप लिख लेंगे, अपने पास heading डालेंगे, single column cash book, single column cash book, low प्यारे बच्चों, heading डालो अपने पास, single column, यहां गाई single का मतलब है एक, एक column, और वो एक column किसका रहेगा यहां पे, वो रहेगा बेटे, cash का, single column का मतलब है एक column, किसका column, cash का column, तो आओ बेटे आप बनाते हम format, तो एक हम cash book का format बनाएंगे, लो प्यारे बच्चों, मैंने cash book का एक format बनाना है आप लोगों के लिए, देखिए आप सभी, आप भी बेटे ऐसा format draw कर लेंगे अपने पास, लिखेंगे heading cash book, और half page का आपने एक format बनाना है बेटे हाफ page का, half page का, ऐसा कोई format आपने कहीं पे किया भी हुआ है न, कोई chapter में आपको याद आ रहा है बेटे किसी बच्चे को, यह हमने कहीं किया भी हुआ है, यह हमने जब rules of debit and credit chapter किया था, T-shape account वहाँ पे किया था इस type का format, चलो फट आप फट से बनाते हैं, headings पुट करते हैं पहले, भई, we have two sides, one is left side, other is right side, तो left side लिखो पहले heading, date, first column में date लिखेंगे, second column receipt, receipt, फिर LF, LF मतलब ledger follow, इसके बाद जब हम ledger account बनाएंगे, उस ledger का number इसमें आएगा, इसका practically बटे कोई use नहीं पूरे साल, ये पूरे साल column खाली रने वाला है बेटे, कोई use नहीं है, बस बनाना पढ़ता है, part of formatting है, आपको ये column बनाना पढ़ेगा, बढ़ इस column का पूरे स्प्लस्वर में use नहीं है, फिर amount column, amount column बेटे, अब आजो right side, again date, फिर payments, फिर LF, और फिर amount, right side is credit side, left side is debit side, हम इन column को इस तरह से पढ़ेंगे, जो left side है उसे बोलते हैं, left side मतलब की debit side, और जो right side वाला part है, is called credit side, ठीक है बेटे, कोई doubt यहां तक, ठीक है, तो clear हो गया, left side और right side की बास में जा गी, तो left side क्या होता है, debit side, या receipt side, और right side क्या होता है, ऐसा क्यों, ऐसा इसलिए इसकी logic है, कोई रिटाफिकेशन ही हैं गाईज, cash book by nature कौन सा account है, बताओ मैंने क्या बताया था, याद है आपको, real account, क्या रूल था, debit what comes in, receipt side, comes in, receipt side मतलब पैसे आ रहे हैं, तो ये debit में आएगा, payment side मतलब क्या होता है, goes out, पैसे जा रहे हैं, तो ये credit side में आएगा, कोई ratification नहीं है, पिस logic है, बिल्कुल formula बेज चल रहे हैं, cash book by nature real account है, debit what comes in, debit मतलब पैसे आएं, तो debit side, receipt side, पैसे जाएं, मतलब payment, तो credit side, मतलब payment side, आप सब ने ये format, सबसे पहले format बिनाना है, चल्दी बिनाओ बेटे format, फिर आगे बढ़े, चलिए, जल्दी से बेटे आप ये, फटा-फट से format ड्राइब कर लो, फिर आप एक question करेंगे, मैं question बोल रहा हूं, cash in hand, rupees 70,000, पिर टे कई बार आपको लिखा हूँ है, यहाँ पे cash in hand, कई बार ऐसे आएगा, start business with cash, दोनों में क्या फरक है, बही cash in hand का मतलब कि यह, ओ अलड़ी आपके पास balance था, is called opening balance, is called opening balance, अगर लिखा हूँ है, start business with cash, तो उसे बोलते हैं, कि हमने अभी business start किया है, नया business है, कर दो ही बाते होंगी न, जो आप cash भू बना रहे हो, जिस मन्त आप cash भू बना रहे हो, अगर तो business पुराना है, फिर तो आपको opening balance दिया होगा, तो हम लिख लेंगे two balance brought down, अगर business पुराना नहीं है, आपने अभी start किया है, तो उस case में लिखाओगा, start business with cash, तो वहाँ पे capital वर्ड यूज रहेगा बिटे, फरक इतना है कि अगर हमारे पास, already cash in hand दिया होगा है, that is called opening balance, अगर हमने business start किया है, अगर हमने business start किया है, तो वहाँ पे हम बोलेंगे capital, तो मैं दोनों तरह समझा दूँगा आपको, ये आपको cash in hand के वे में भी आ सकता है, या फिल लिखाओ सकता है, start business with cash, start business with cash, दोनों तरह से बतावाँगा, बैटे कैसे question आपको आएगा, कैसे question आपने करना है, चलो फटा फट से जल्दी से आप note करो, January 1 हो गया, बैए जैन 5 लिखो, sold goods, sold goods for cash rupees 20,000, बैए sold goods for cash rupees 20,000, हमने goods sold करी हैं, ओके, जैन 10th purchase goods for cash 30,000, ओके, purchase goods for cash 30,000 है, सर और कुछ होगा, हाँ बिल्कुल बैटे, बहुत सारे point लेने वाले हैं अभी दो, जैन 15 है बच्चो, purchase furniture, पर्चेस फर्नीचर, for cash rupees 10,000, उसके बाद, जैन 20, sold goods on credit rupees 20,000, जैन 20,000, जैन 25 प्यारे बच्चो, जैन 25, received commission, rupees 10,000, received commission, rupees 10,000, जैन 31, cash deposit into bank, rupees 20,000, देखा बेटे आपने, cash deposit into bank, rupees 20,000, हमने चोटा था question लिखा, और लिखा, prepare cash book, आपके सामने बेटे question है, इसमें बेटे सिरफ, इसमें बेटे सिरफ, जो first point है, उसको मैं दोनों तरीके समझाऊँगा आपको, कई बार हमें question में opening balance दिया होता है बेटे, कई बार लिखाता है start business with cash, तो दोनों में से कैसे आपको आएगा, बेटे बेटे question note कर लो सारे बच्चे, first point को मैं पहले समझाता हूँ, तो अब हमारे पास एक question लिया गया, इसमें जो first point था Jan 1, उसको दो तरीके समझना है बेटे, कई बार हमें opening balance दिया होता है, जैसे इसमें दिया हुआ है cash in hand, हमारे पास already cash है 70,000, तो इसे कैसे करेंगे, तो बेटे इसे हम इस तरह से करेंगे, हम लिखेंगे date column है January 1, बेटे एक बात ध्यान रखना, जो भी item debit side, receipt side, left side आएगी, always start with the word 2, यहाँ पर 2 यह represent करता है, कि यह item debit side में आनी है, और कोई भी item credit side में आएगी, तो start with the word buy, हमें रिप्रेजेंट करते हैं debit credit, यह याद रखना है बेटा बात, तो cashbook में जो भी item आपने debit side, left side, यह receipt side record करनी है, always start with the word 2, गैस क्योंकि अब आपका paper objective होना है न, तो मैं आपको बता दूँ, यह easy नहीं हुआ आप लों के लिए, tough हो गया काम, अब आपको हर चीज को बड़ी बारीगी के साथ, सुनना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, अब आपके पास पूरे chapter की theory, thoroughly आपके पाँ होनी चाहिए, आपके mind में, पता नहीं वो कहां से क्या पूछ ले, यहां पर अगर मैं पूछ हूँ, आपसे भी cash book में जो left side 2 लिखते हैं, वो क्या represent करता है, buy क्या represent करता है, तो यहां पर 2 जो represent कर रहा है, यह cash book में debit side आएगा, मतलब item यह credit की है, और जो credit से में buy word आया, वो item debit की है, item ledger posting इना में हमने, इसलिए credit side में आया है, तो याद रखना, cash book में जो भी item आप left side लिखेंगे, debit side लिखेंगे, receipt side लिखेंगे, start with the word to, और right से जो भी item हैगी, start with the word buy, अब क्योंकि हमें opening balance की बन्दा, cash in hand, cash in hand, opening balance, पेटे opening balance था न, तो लिखेंगे to balance brought down, balance पूरा लिखना है बेटा, balance पूरा लिखना है आपने, बी oblique D brought down, या बी oblique F brought forward, इसका मतलब होता है, brought down का simple meaning है प्यारे बच्चों, opening balance, brought down रेप्रेजेंट करता है opening को, carry down जो बच गया, carry करके आया, carry down रेप्रेजेंट करता है closing को, brought down जो लास्ट येर जो हमारे पास बैलेंस बचा हुआ था, जब वो यहाँ पर आया उसे बोलते हैं brought down, यानि opening में, पिछले साल का closing यहां क्या बन जाएगा, opening, brought forward, brought down, तो brought down रेप्रेजेंट करता है बेटे, opening balance को, और carry down, C oblique D, आगे जाके आएगा बैचो, carry down रेप्रेजेंट करते हैं जो बच गया, और जो बच गया वो क्या होता है, closing balance, भई आज कि दिन के हम सुरुवात कर रहे हैं, मेरी जेब में 50,000 रुपिस पड़े हुए हैं, बताओ, मैं दिखा नहीं दा हूँ, आपको ऐसे मत देखो, ये कोई KBC क्वेशनली में आपको इनाम देने वाला नहीं हूँ बैटे, ये आपको मैं दिखा नहीं हूँ, मेरे पास आज, कि सुरुवात में मेरे पास कितने पैसे पड़े हुए हैं, बताओ, ये मेरे लिए क्या है, ये 70,000 मेरे लिए क्या है, ये ओपनिंग बैलेंस है, क्या है, ओपनिंग बैलेंस है, मेरे पास पैले से पड़े हैं ना बेटे, ओपनिंग बैलेंस है, ये बैलेंस कब कैसे आए, ये कल मैंने सेल की थी, मेरे पास कल के पैसे बचे हुए तो कल ये क्या थे कल ये क्या थे last yesterday क्या थे ये closing balance अब जब मैं तियार शार हो कि आज अज सुबह इंस्टूट में आ गया हूँ मेरी जे में पैसे पढ़े बताओ ये क्या है आज में लिए opening balance समाझ के मेरा opening closing क्या होता है सुरुवात में starting of the month starting of the day starting of the year opening balance end of the day end of the month end of the year दिन का last शाम करे टाइम जो बच गया वो क्या बन गया carry down closing balance अब मुझे लगता है brought down carry down opening balance closing में कभी भी confusion नहीं होगी B for brought down opening balance C for carry down closing balance अब ये तो था 73 लेकिन हमारी बच्ची प्रग्या मुझे पूछ रही है इशिदा भी पूछ रही है सर अभी आपने first point को दो तरह समझाना है हमारे को एक तो जब आपको opening balance दिया हो तब तो लिखेंगे do balance brought down अगर हमें opening balance नहीं दिया हुआ हमारे पास opening balance नहीं है हमें लिखावा start business with cash मेरी जब में कोई पैसे नहीं बेटे मैं हटा लेता हूँ यहां से कॉस्तू बावा मुसे मांग रहा है सर वो हजार पे वाला question था हजार पे दो यह बेटे मेरी जब खा लिए देखो बेटे बिल्कुल खा लिए बिल्कुल खा लिए कुछ नहीं मेरे पास हमने अभी अभी जस्त आज है आज है 1st January happy new year वाला दिन आज हमने business start किया मेरे पास पहले से कोई पैसे नहीं है आज हम business start कर रहे है with cash रुपे 70 अब मैं 70 रुपे घर से लेके आऊँगा 70 में घर से लेके आऊँगा business से नहीं मिटा यह पिछले सागा balance नहीं है मैं अपने घर से पैसे लेके आता हूँ यह देखो भी मैं घर गया और वहां से मैं 70 रुपे लेके आ रहा हूँ यह मैंने पैसे business में लगा दिये लगा दिये business में देखा आँ लगा दिये घर से लेके आया था इसको और start business with cash फिर कैसे करेंगे इसको अब उपनी बेंग तो है नहीं है तो लिखेंगे or to capital account याद है पिटे starting से पढ़ते आ रहे है start business with cash हमने जनर में क्यांटरी पास करी है cash account debit to capital cash account debit to capital clear point to capital हलाकि अगर लेजर इससे पहले कर लिया जाए तो cashbook और easy हो जाती है क्योंकि लेजर पोस्टिंग है ना प्रेटे cashbook में तो पूरी लेजर पोस्टिंग यूज होती है but don't worry हम बड़े और आम से चलेंगे आपको 100% समझ आएगा तो यह दो तरह से आएगा अब बड़ अच्छा question किया यहां बच्चे निमित मुझे पूछ रहा है sir क्या यह दोनों एक question में आ सकते है balance brought down और two capital नहीं एक ही आएगा एक ही आएगा यह तो मैंने आपको समझाया है बड़े अगर हमें लिखा हुए cash in hand या opening balance तो हम लिखेंगे two balance brought down अगर लिखा हुए commence business start business तो गहां लिखेंगे two capital दोनों में से एक ही आएगा बड़े टेक time पे तो चलो मैं हाँ से एक rub करता हूँ बड़े आपको समझा दो दिया है यह मैंने तो यहां से मैं rub करता हूँ इसको start business word को एक ही word लेके चलेंगे ने बड़े confusion ना होजा हमारे बच्चों को और यहां भी बड़े मैं two balance brought down लिखूंगा two capital नहीं लिखूंगा यह लोग अब start करते हैं बढ़ी second point पर आते है second point क्या कहता है हमें कहता है sold goods for cash देखो बड़े यह जितने भी points आपको दिये मैंने आपको total हमारे पास यह six seven points है इन seven points को accounting की language में क्या बोलते हैं business transactions सुरू में बताया था मैंने आपको इन्हें बोलते हैं business transaction guys यही इसी type के question आपको मिले थे accounting equation chapter के अंदर इसी type के question आपको आए थे journal के अंदर इसी type question आपको आए है cash book और subscribe के अंदर इसका मतलब यह question same है यानि एक question से एक question से आपको account equation भी आ सकती है journal भी आ सकता है and cash book and subscribe भी आ सकती है एक ही question से अब देखो कौस्तिव सोच रहे हैं कि सर आपके दिमाग में चल क्या रहा है बता दीजिए तो मैं बता तहूं परेटे मिरे दिमाग में क्या चल रहा है अभी तो नहीं आने वाले दिनों में मैं एक ऐसा टेस्ट लूँगा आप लोग का जिसमें मैं आपको 10 से 15 पॉइंट और एक ही क्वेश्टन से आपसे कहुँगा You are required to prepare accounting questions, you are required to show accounting questions, number two. You are required to pass necessary journal entries and number three. Prepare cash book and subsidiaries books. एक क्वेश्वेस्ट से हम तीन निशानने लगाएं रहें यहीं, तीन क्या है यहा पे? business transaction question, निशाने क्या है एक accounting equation दूसरा journal तीसरा subscribe books इससे हमारे concept ज़्यादा clear हो जाएंगे एक ही question से तीन चीज़े करनी है तो accounting equation भी revise होगी journal भी revise होगा और subscribe या दी cash book भी revise होगी आगे बढ़ते अब जो भी मैंने आपको business transaction दी है जैसे screen पे देख रहे हो आप सबी आपको ये देखना है कि इसमें cash आ रहा है या जा रहा है या फिर ये non cash transaction है अगर तो बेटे कोई ऐसा point आ जाए जिसमें ना तो cash आए और ना cash जाए उसे तो भूल जाओ, लिखेंगे नहीं यहाँ पे cash book में नहीं लिखेंगे क्यों नहीं लिखेंगे इससर cash book में क्योंकि सुरू में बताया गया था cash book क्या होती है these are those books in which we record all या only cash transactions इसमें credit रिकॉर्ड नहीं होती तो कोई ऐसी transaction अगर आपको आती है जिसमें cash ना आ रहा हो ना जा रहा हो तो उसे record नहीं करेंगे ठीक है बेटा तो यहाँ पे point sold goods for cash अब ध्यान से point पड़ो और बताओ इस point में cash आ रहा है या जा रहा है sold goods for cash sold goods for cash हम goods sold कर रहे है हम goods sold कर रहे है मैंने question किया क्या इस point में देखके बताओ cash आ रहा है कि जा रहा है बेटे हम goods sold कर रहे है ठीक है goods तो जा रही है हमने goods को नहीं देखना है हम goods sold कर रहे है goods जा रही है बट हमने goods को नहीं देखना हमने क्या देखना है cash sold goods for cash हमने goods sold की है for cash है कौह भी क्या रहा है कि जो मैं अब से पूछ रहा हूं उसमें कैश आरहे कि जा रहा है तो जैन 5 है sold goods for cash हमने goods sold करी है फॉर कैश नहीं कैश हा रहा है अगर कैश आए तो कहा record करेंगे क्या बताया था left side debit side receipt side करें start और debit side कोई भी जब item आप record करते हो तो आपने सबसे पहले date डालने है okay date डालते हैं पेटे सबसे पहले जैन 5 जैन 5 लो प्यारे बच्चो 2 से start करेंगे 2 sales account account word लगाओ पेटे 2 sales account कितनी की सेल की बेट हमने 20,000 तो देखा आपने मैं 20 थाओं की सेल दिखा दी left side क्यों लिखा cash आ रहे हैं अगर cash आए transaction से तो debit side left side receipt side अगर cash जाए तो credit side या payment side या right side और reason जरू लिखना है पैसे आ रहे हैं न क्यों आए हैं सेल हुई है two sales account point number third यहीं की January 10 पे आते है परचेज goods for cash guys purchase goods for cash हम goods purchase कर रहे हैं for cash for cash बताओ cash आ रहे की जा रहे cash आ रहे की जा रहे जा रहे तो किस तरफ आएगा जा रहे बच्चो cash जा रहे किस तरफ आएगा debit what comes in credit what goes out cash जा रहे credit side लिखो jan 10 by purchases by purchases account by cash कैश जा रहा है हमारे पास से 30,000 भाई कैश जा रहा है हमारे पास से लिखो by purchases account 30,000 ये भी point कर लिया अब मैं आप से पूछूँगा अब मैं नहीं कर रहाँगा भी आपने बताना है मुझे आप अपने माईक भाई को ठीक कर लो जैन 15 परचेज furniture for cash हम furniture purchase कर रहे हैं for cash furniture purchase कर रहे हैं बताओ cash आ रहा है की जा रहा है comes in or goes out बोलो बिटे तो बोलना है ना बिटा मैं assumption ही लोगा आप मुझे बोलेंगे January 15 purchase furniture for cash और आपने बिल्कुल भेटचल का पार्ट नहीं बनना कि एक बोलेगा तो बाकी लोग बोलेंगे आपने सुरुवात में बोलना जिसको जब समझाता है तब ही बोल दिया करो purchase furniture for cash हम furniture purchase कर रहे हैं for cash तो बताओ cash आ रहे की जा रहे तो पेमेंट साइड जैन 15 बाई furniture अकाउंट 10,000 लोग बिटे पुट कर लिया भई cash जा रहे हैं पॉइंट नमबर नेक्स पे आते हैं नहीं जैन 20 पॉइंट पे आते हैं sold goods on credit प्रुपिस 20,000 sold goods on credit बताओ cash आ रहे की जा रहे है cash आ रहे की जा रहे है यह सब्सक्राइब नोन cash transaction इस एक credit ट्रांजर यह पॉइंट cash book के अंदर यह पॉइंट cash book के अंदर बताओ नहीं आएगा सर फिर आपने दिया क्यों क्यों है पेटे question के अंदर तो credit वाले point आई सकते हैं आप लोगों के लिए यह तो आपने देखना है कि यह point cash book में आएगा यह नहीं आएगा फिर यह कहां आएगा तो या करो मैंने starting में आपसे कहा था क्या कहा था यह देखो credit transaction कहा record होती है पेट cash book okay sir fine jan 25th guys jan 25th आगया है received commission rupees 10,000 received commission rupees 10,000 बताइए cash आ रहे की जा रहे है very good receive side लिखेंगे jan 25 to commission account 10,000 लिख दिया है पेटे हमने ठीक है cash आ रहे है commission रसी हुए अगला point है jan 31 cash deposit into bank repeat करता हूँ cash deposit into bank हमने cash bank में deposit कर दिया वही हमने cash बेटे मेरी जे में जो पैसे पढ़े थे मैंने पैसे बैंक में deposit कर दिए जल्दी बता बेटे मैंने पैसे bank में deposit कर दिए बता मेरे पास एक cash गया है कि आया है सोचो मैं बिजन्स हूं, यहज़ जा रहे है, वरिगूड, मैं बिजन्स हूं बए, मैंने cash bank में deposit किया आपके सामने, मेरे पास यह cash जा रहे है, तो लिखो payment side, जैन 31, buy bank, भी कहां जा रहे है, buy bank account, कितना जा रहे है, 20,000, लौबित लिख दिया है, बैटे हमने, कि अब सारे पॉइंट करने के बाद एक बाद ध्याना कि मेंटे क्वेस्टिन आपको कैसा भी आ जाए अगर हम सिंगल कॉलम का मतलब कैश है तो बैंक को भी नहीं देखना आप यहां पे सिंगल का मतलब कैश कॉलम से तो अगर कैश आ रहा है तो लेफ्ट साइड रिसिप अगर कैश जा रहा है तो क्रडिट साइड लिख दो यह सिंगल कॉलम की बात कर रहा हूं पैटे सिंगल कॉलम में सिर्फ आपने कैश को देखना है एवन की बैंक को भी नहीं देखना आपने कैश आ रहा है डेबिट साइड पिसे साइड जा रहा है क्रडिट साइड या पे माक्स कब मिलेंगे जब हम इसकी बैलेंसिंग करेंगे और बैलेंसिंग कैसे करते हैं यह सबसे important चीज है तो करें सरो balancing के लिए क्या करना पड़ता है पिटे last में column लगाएंगे इस तरह से दोनों same बिल्कुल सामने सामने बिल्कुल सामने सामने बिल्कुलम लगाएंगे और नीचे एक line blank छोड़नी है अपने बिल्कुलम लगाएंगे और नीचे एक line blank छोड़नी है अब बिताँगा थोड़नी है अब गाईस क्यों हम single column cashbook कर रहें तो याद रचना जब भी हम balancing करेंगे तो उससे पहले हमें totaling करने ही पड़ दिया और totaling हम कैसे करेंगे जो side बड़ी होगी वो पहले totaling करने है जो side बड़ी है उसकी totaling पहले करेंगे लोग भई कॉस्तों मुझे पूछ रहें कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन side बड़ी है तो पिटे आप rough में आप working note में या rough में दोनो मेरा amount की totaling से है item से नहीं कि side item जादा है या कम है उससे मतलब नहीं है बड़ी का मतलब किस side कौन side बड़ी है it depends कि amount value किस की ज़्यादा आ रही है अच्छा अभी हम कौन सी cash book करने हैं जड़ा बताओ single column single column मतलब cash column और guys मैं आप को यहां बता दू single column cash book या cash column की हमेशा debit side बड़ी होती है I repeat cash book के अंदर cash column का always debit side का total ज़्यादा आएगा credit से सर ऐसा क्यों बेटे इसके उपर तो question बड़ा important question भी आता है why a cash book always show debit balance debit balance का मतलब debit side बड़ी क्यों होती है cash book के cash column की debit side बड़ी क्यों होती है इसका सुनो beरे answer बेटे मेरे पास जितने पैसे पड़े हैं let's see अगर मेरे पास five hundred rupees पड़े हैं देखो आपके सामने मेरे पास five hundred rupees पड़े थो क्या मैं five hundred से ज्यादा खर्च कर सकता हूं खुर सोचो बेटे अगर मेरी pacifient में five hundred rupees पड़े what we have तो किया हम उसे ज्यादा खर्च कर सकते हैं, नहीं न, खर्च मतलब payment side, what we have, यह कितना मुझे मिला, is called receipt side, तो जितनी मेरे पास हैं, यह जितना मुझे मिला, is called receipt side, कितना मुझे खर्च करना है, is called payment side, तो अगर मैं यह 500 पर लेके Elante Mall जाता हूं, शौपिंग करने के लिए, cash लेके, मेरे पास कोई e-wallet, या कोई bank, bank, check नहीं है, बैटे, 500 पर लेके मैं cash, मैं जाता हूं, Elante Mall, शौपिंग करने के लिए, तो मैं maximum कितना खर्च कर सकता हूं, up to 500, that's why कि जितनी मेरे pocket में पैसे हैं, उससे ज़्यादा में खर्च नहीं कर सकता, जितने मेरे पास पैसे हैं, ये रिप्रेजेंट करता है cash book की debit side को, तो आप देखते हैं, हमारे पार कितना cash है, 70 plus 20, 90 और 10 वन लेक, बैटे, we have वन लेक रुपेस, तो I'll always remember cash column की हमेशा debit side बढ़ी होती है, तो आपने हमेशा cash column की debit side totaling पहले करनी है कर लिया, पैटे वन लेक आ गया यही वन लेक उठा के लिख दो आप credit side यह लोग लिख दिया बैटे यही वन लेक उठा के लिख दो पैटे आप credit side, लिख दिया बैटे अब इस वन लेक में से जितने भी आपने payments करी हैं फरनीचर परचेस किया, goods परचेस करी bank में deposit किया, जो भी payment side में आइटम दी होती है, उन सभी आइटम को minus करो तो फिर क्या आएगा, कितना balance बच किया, भई मुझे balance निकालना है तो what we have, मेरे पास कितना है 1 lakh रुपेज यह 1 lakh कैसे आया, debits side की totaling करके आया 1 lakh रुपेज मतलब हमारे पास 1 lakh रुपेज है हमने खर्च कितना किया तो payment side में जो भी item दी हुई है, मतलब वो हमने खर्च किये buy purchases buy furniture buy band, यह expenses है guys या फिर हमने bank में deposit किये यह सारी payments है, तो कितनी payment करी है आपने 30,000 plus 10, 40 plus 20, 60,000 की payment करी है आपने तो बताओ balance कितना बचा balance कितना बचा कैसे निकालेंगे, total message इतने भी expense किये थे, आपने 30,000 20,000, 10,000 सारे minus कर डालो, और बताओ balance कितना है, last date लिखेंगे नीचे Jan 31 always हमने मन्त की last date लिखनी है, Jan 31 buy balance carry down carry down, याद है carry down मैंने क्या बताया था आपको brought down का मतलब होता है, पैरे बच्चो opening balance और carry down मतलब बच्चे क्या होता है closing balance हमारे पास कितना closing balance बच गया, जल्दी बताओ yes, 40 और in bracket जरूर लिखना बच्चे balancing figure be oblique F, ये balancing figure हमें बताती है कि ये 40,000 minus करके आया है, हमने total 1 lakh में से सारे expenses minus कर दिये, 30,000 बी, 10,000 बी और 20,000 बी, सारे payments minus कर दी receipts side की totally पहले करी 1 lakh आगी वही आपने credit सा लिखनी है totally, 1 lakh, उसमें सारी payment minus कर दी, तो balance कितना है हमारे पास 40,000, अच्छा ये बताओ बात ये खतम नहीं होती, जो Jan 31 का closing balance आपके सामने है 40,000 रुपेज, मैं repeat करता हूँ आज Jan 31 है आज जो मेरे पास closing balance आया, 40,000 बताओ वो कल का क्या बन जाएगा बताओ वो कल क्या बन जाएगा गॉट इट, ओपनी में, तो उसे आपने opposite सा लिखना भी है तभी बैटे मैं line छोड़ी थी, याद होगा आपको यहाँ पर लिखना है इसको to balance, B, A, L balance, बैटे वैसे तो कोशी किए को full form लिखने की, बैटे अगर मैं short form लिखने हूँ बैटे, तो लिख सकते है balance brought down 40,000, देखा आप सब ही ने जो हमने line बैटे छोड़ी थी आपको याद होगा, उस line का यह purpose था, कि जो आज closing balance था, जो आज closing balance था, हमने उसे carry forward करके दिखाना है आप इसे brought down लिख सकते हैं, आप इसको brought forward भी लिख सकते हैं जो आपको ठीक लगे, पर लिखना एक ही, दोनों नहीं बैटा तो यह क्या था, जो पिछले months हमारा closing balance था, वो आज क्या बन गया, हमारा opening balance बन गया April 1 2 balance brought down लिख के, यहाँ पर question complete होता है बैटे आपका अब आप से exam में कुछ भी पूछ सकते हैं, कोई एक question देखे, आपसे balance भी पूछ सकते हैं totaling भी पूछ सकते हैं item भी पूछ सकते हैं opening balance कितना है, closing balance कितना है, कुछ भी पूछ सकते हैं, तो आपको complete sum तो आना ही चाहिए न, यहाँ पर मैंने single column cashbook का complete question ले लिया, एक बात और, अगर कभी किसी item का trade discount आ जाए cash discount आ जाए तो आपने minus करके net amount लिखना है, single column cash net amount, क्यों है ऐसा बेटे क्योंकि हम यहाँ पर एक ही column prepare कर रहे हैं, और वो है cash column, तो आपने net amount निकाल है, अगर suppose मैं कहता हूँ purchase goods for cash rupees 1 lakh 20% trade discount, तो 1 lakh की goods 20% trade discount minus किया, 20,000, कितना आ गया, 80,000 आ गया, आपने 80,000 से यहाँ पर entry parts करनी है, आपने यहाँ पर cash में 80,000 लिखना है, मतलब था कि अगर किसी question में trade discount आ जाए, cash discount आ जाए तो आपने minus करके discount को net amount यहाँ पर लिखना है cash book के अंदर करके अंदर